और 100 Crore वैक्सीनेशन पूरे होने पर इस वक्त JP Nadda संबोधित कर रहे हैं, सुनिए।
भारत के सामर्थ्य का प्रतीक है। भारत ने जिस रफ्तार से 100 Crore के आंकड़े को छुआ है, ये दर्शाता है कि हमारी सरकार प्रत्येक व्यक्ति की सुरक्षा के लिए पूर्णतः संकल्पित है। इस ऐतिहासिक क्षण पर मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का हृदय से धन्यवाद देता हूं और सभी स्वास्थ्य कर्मचारियों को, कर्मियों को और जनता को बधाई देता हूं। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कोविड को परास्त करने के लिए जो प्रोएक्टिव और प्रीएम्प्टिव मेजर्स लिए और जो 14 अप्रैल को 2020 को ही वैक्सीन टास्क फोर्स यानी 2020 यानी पिछले साल वैक्सीन टास्क फोर्स गठित कर दिया था। 8 नवंबर 2020 को माननीय प्रधानमंत्री जी ने कोविड वैक्सीन निर्माण के तीनों facility Serum Institute, Bharat Biotech और जायडस बायोटेक का दौरा किया और वैक्सीन निर्माण का जायजा लिया। टास्क फोर्स को गठित होने के 9 महीने के भीतर ही भारत ने न केवल दो-दो विश्वसनीय और विश्वस्तरीय made in India Covid vaccine का निर्माण किया और 10 माह के कम समय में ही सिर्फ बल्कि 278 दिनों में ही 100 Crore का आंकड़ा पार कर पूरी दुनिया को आश्चर्यचकित कर दिया है। भारत में ये नहीं हो सकता है से लेकर यह हम कर सकते हैं और ये होकर रहेगा का सफर इतना आसान नहीं था, लेकिन तमाम बाधाओं को और चुनौतियों को पार करते हुए श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने देशवासियों को यह एहसास दिलाया है कि अगर 130 Crore के देशवासी ठान लें तो भारत कदम कदम पर सफलता।